शायद आपको पता नहीं होगा कि कौन था Ramayan का सबसे बड़ा योद्धा। हमने महाभारत के हीरो और विलेन्स के बारे में तो सुना है, लेकिन इन दोनों के बीच भी कुछ लोग होते हैं जो अपनी वफादारी और अपनों के प्रति निष्ठा के कारण विलेन बन जाते हैं। ऐसा ही एक पात्र Ramayan में था जिसे हम मेघनाथ या इंद्रजीत के नाम से जानते हैं। हम सब जानते हैं कि रावण जितना शक्तिशाली था उतना ही ज्ञानी भी। उसे एक पुत्र की चाहत थी जो दुनिया का सबसे अच्छा पुत्र साबित हो। उसने अपने ज्ञान से सारे ग्रहों को ऐसे स्थान पर बैठाया जिससे उसे एक सपूत की प्राप्ति हो और वो शक्ति और ऐश्वर्य का धनी हो। रावण की चाहत पूरी हुई और मेघनाथ पैदा हुआ। जब रावण का पुत्र पैदा हुआ तो उसके रोने की आवाज बिजली के कड़कने जैसी थी। इस आवाज के कारण ही रावण ने अपने बेटे का नाम मेघनाथ रखा, जिसका मतलब होता है बिजली। राक्षस गुरु ने मेघनाथ के अंदर का योद्धा पहचाना और उसे युद्ध के गुण सिखाए। उसे कई देवास्त्रों का भी ज्ञान दिया जिससे वो और बलशाली हो गया। राक्षस और देवों के बीच अक्सर युद्ध होता रहता था। एक बार इस युद्ध में रावण और उसके पुत्र मेघनाथ ने भी हिस्सा लिया। मेघनाथ ने अकेले ही इंद्र को पराजित कर उसे अपना बंधक बना लिया। ब्रह्मा को जब इस बात का पता चला तो वो वहां आए और इंद्र को छोड़ने के बदले मेघनाथ को एक वरदान देने की बात की। इंद्र को छोड़ने के बदले मेघनाथ ने ब्रह्मा से अमृता का वरदान मांगा। ब्रह्मा ने अमृता देने से मना कर दिया, लेकिन उसे वरदान दिया कि कोई भी युद्ध में मेघनाथ को नहीं हरा सकता। लेकिन इस पर भी एक शर्त रखी कि हर युद्ध से पहले उसे अपने प्रत्यंगिरा देवी के लिए यज्ञ करना पड़ेगा। साथ ही ब्रह्मा ने मेघनाथ को इंद्रजीत नाम भी दिया। Ramayan युद्ध में रावण की हार और कुंभकर्ण की मौत के बाद इंद्रजीत युद्ध के लिए गया, जहां उसने कोहराम मचा दिया। भगवान राम की सेना उसके डर से भागने लगी। धरती पर सबसे शक्तिशाली हनुमान को भी इंद्रजीत ने अपने देवस्त्रों के जरिए हराया था। इंद्रजीत ने भगवान राम को भी युद्ध में हरा दिया था। उसने अपनी मायावी शक्ति नागपाश से उन्हें बेहोश कर दिया था। जब भगवान को मारने के लिए इंद्रजीत ने हथियार उठाया, उसी वक्त हनुमान भगवान राम को लेकर गायब हो गए। इंद्रजीत ने अपनी मायावी शक्तियों के सहारे लक्ष्मण को युद्ध में दो बार पराजित किया। दूसरी बार तो लक्ष्मण मौत के करीब पहुंच गए थे और उन्हें बचाने के लिए हनुमान संजीवनी लेकर आए थे। भगवान राम की सेना को अकेले हराने की ताकत थी इंद्रजीत के पास, लेकिन जब उसने युद्ध के अगले दिन लक्ष्मण को जिंदा देखा तो वो रावण के पास गया और अपने पिता से सीता को लौटाने का आग्रह किया। उसने रावण को समझाया कि राम कोई आम मानव नहीं, अगर वो लोग इस युद्ध को लड़ते रहे तो रावण की हार निश्चित है। रावण ने इंद्रजीत की इस राय को ठुकरा दिया। रावण ने कहा कि वो युद्ध को जीतने के लिए यज्ञ करे।
और राम और लक्ष्मण को हराए। ये एक पिता का अपने पुत्र के लिए आदेश है। राम के साथ ही और रावण के भाई विभीषण ने इंद्रजीत की कमजोरी बताई। उन्होंने बताया कि जब इंद्रजीत यज्ञ में होगा तब उसके पास कोई हथियार नहीं होगा और उसे हराया जा सकता है। लेकिन ये चाल भी काम नहीं आई और इंद्रजीत उस हमले से बचकर निकलने में कामयाब रहा। इंद्रजीत एक बात समझ गया था कि उसके पिता कभी भी सीता को वापस नहीं करेंगे। साथ ही राम और लक्ष्मण कोई आम इंसान नहीं। अगले दिन इंद्रजीत को लक्ष्मण ने मार दिया। इंद्रजीत दुनिया का अकेला ऐसा शख्स था जिसके पास ब्रह्मास्त्र, पशुपत्रास्त्र और वैष्णवास्त्र थे। अगर इंद्रजीत इन तीनों का इस्तेमाल युद्ध में करता तो शायद हमारा इतिहास कुछ और ही होता। इंद्रजीत इस युद्ध का सबसे बड़ा योद्धा था। उसने रावण को भी समझाया था, लेकिन उसके न मानने पर भी अपने पिता का साथ नहीं छोड़ा। उसे पता था कि इस युद्ध को जीतना नामुमकिन है और उसकी मौत पक्की, लेकिन एक महान योद्धा की तरह इस युद्ध में लड़ा और वीरगति को प्राप्त हुआ।